Dry dates जिसको छुहारे भी कहते हैं, वो और लाल मिर्च की बहुत अच्छी टिप्स लेकर के आई हूँ फ्रेंड्स। बहुत फ़ायदेमंद और बहुत बहुत चटपटा है। तो ज़रूर बनाइएगा दोस्तों इसको। इसको बनाने के लिए आपको खजूर ले लेने हैं सूखे वाले, इसको Dry dates भी कहते हैं, छुहारे भी कहते हैं। ड्राई फ्रूट्स में इसका यूज़ किया जाता है। डेढ़ सौ ग्राम ले लिया है। साथ ही साथ इसमें आपको गर्म पानी डाल देना है। गर्म पानी डाल के इसको भिगा देना है। तो लगभग दो घंटे के लिए इसको भिगा देना है ताकि अच्छे से ये फूल जाए। दो घंटे के बाद आप देखेंगे अच्छे से ये भीग गया है। अब इसको काट लेना है। इसके अंदर जो बीज है उसको निकाल देना है। बीज को फेंकने की ज़रूरत नहीं है, उसको भी धूप में सुखा के उसका पाउडर बना के यूज़ कर सकते हैं। तो खैर इस रेसिपी में बीज का यूज़ नहीं है, इसलिए उसको रख दिया है बाहर मैंने धूप में। अब इस डेट्स को छोटे छोटे टुकड़े में काट लेना है, मतलब छुहारे को काट लेना है छोटे टुकड़े में। यहाँ पतला पतला लंबे शेप में काट रही हूँ, आप अपनी मर्ज़ी से जैसा जी चाहे काट सकते हैं। और ये लीजिए दोस्तों, एकदम अच्छे से पतला पतला लंबा काट लिया है। जितना पतला होगा उतना बढ़िया सूखेगा और लंबे समय तक स्टोर हो पाएगा। तो फ्रेंड्स अब एक चटपटा मसाला बना लेते हैं। तो दो चम्मच सौंफ ले लिया मिक्सी के जार में, एक चम्मच सेंधा नमक डाल देना इसमें। आप रेगुलर नमक का भी यूज़ कर सकते हैं, पर सेंधा नमक ज़्यादा अच्छा होता है। तो एक चम्मच सेंधा नमक डाल दिया है, एक चम्मच काला नमक भी आपको डाल देना है इसमें। एक चम्मच सूखे हुए अदरक का पाउडर, सौंठ पाउडर डाल देना है, एक चम्मच chaat masala भी डाल देना है। अब एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर भी डाल सकते हैं या सिर्फ जीरा को भी डाल सकते हैं, जो भी अवेलेबल हो। साथ ही साथ इसमें दो चम्मच चीनी डाल देनी है, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी डाल देना है इसमें। आधी छोटी चम्मच हींग का पाउडर डालना, इससे स्वाद बहुत अच्छा होता है और बहुत फ़ायदेमंद बन जाता है ये। दो चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है, ये कलर के लिए होता है, तीखा नहीं होता है। अब इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है सारी चीज़ों को, मतलब मिक्स कर लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही चटपटा मसाला बन के रेडी हो गया है। अब बहुत सिंपल है, इस चटपटे मसाले को जो कटे हुए छुहारे के पीसेस हैं उसके ऊपर में डाल देना और मिला लेना है। छुहारे के पीस अभी थोड़े गीले हैं क्योंकि हमने भिंगा करके काटा है, तो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है सारे मसाले। बिल्कुल अच्छे से हाथों से या चम्मच से मसल मसल के मिक्स कर देना है ताकि अच्छे से ये कोट हो जाए। एक छोटी चम्मच इसमें अजवाइन भी डाल देना। अजवाइन भूल गई थी मैं डालना। अजवाइन को कभी भी पीसते नहीं हैं, हमेशा ऊपर से ही डालते हैं। ऊपर से डाल देना और मिला लेना है। अब इसको थाली में या चादर पे फैला के दो तीन दिन धूप में एकदम अच्छे से सुखा लेना है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, इसका सूखना बहुत ज़रूरी है, तभी ये लंबे समय तक स्टोर हो पाएगा। तीन दिनों के बाद बहुत अच्छे से सूख गया, ये देखिए। यहाँ पे देख ही रहे होंगे फ्रेंड्स कि एकदम अच्छे से सूख गया, बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। इसी तरह का हो जाना चाहिए। तीन से चार दिन इसको एकदम अच्छे से सुखा ले धूप में। अगर कड़क धूप है तो दो दिन में भी सूख जाएगा। अब इसको इस तरह से भी स्टोर किया जा सकता है, लेकिन थोड़ा और चटपटा बनाना हो और शेल्फ लाइफ बढ़ाना हो तो इसमें नींबू का रस डाल दें या विनेगर भी डाला जा सकता है। तो यहाँ पे आधा नींबू ले लिया, उसका रस डाल रही हूँ इसमें। ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है। इसकी जगह विनेगर भी डाल सकते हैं एक दो छोटी चम्मच।
अब इसमें दो चम्मच यहाँ पे मिश्री का पाउडर डाल रही हूँ मैं। आप चाहें तो चीनी को भी पीस के डाल सकते हैं या गुड़ भी डाला जा सकता है, गुड़ का पाउडर, और मिला लेना है। अब इसको मिला करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के आप पूरे साल स्टोर कर सकते हैं। रूम टेम्परेचर पे ये एक दो महीने ख़राब नहीं होता है। फ्रिज में रख के स्टोर करेंगे तो पूरे साल स्टोर कर सकते हैं फ्रेंड्स। कांच के जार में रख के स्टोर करें तो इसका स्वाद भी नहीं ख़राब होता है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ये छुहारे की सुपारी बन के तैयार हो गई है। बहुत चटपटा है और बहुत बहुत फ़ायदेमंद है।